अस्सलाम वालेकुम, welcome to Ruksar's kitchen. तो आज हम बनाएंगे kala jamun dryfruits के साथ, जो बिल्कुल सॉफ्ट और जूसी बनेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं तोड़ के बता रही हूँ। तो आपको परफेक्ट मेजरमेंट के साथ मैं बताऊंगी ताकि जब भी आप kala jamun बनाएं आपके बिल्कुल इसी तरह से सॉफ्ट और जूसी बने। तो चलिए देखते हैं इसका प्रोसीजर। तो सबसे पहले हम शीरा पकाएंगे। तो यहाँ पर मैंने 750 ग्राम्स शुगर लिया है, यानी चीनी। तो आधा किलो मावा लिया था मैंने, इसको इसके हिसाब से हम 750 ग्राम शुगर लेंगे। तो इस कटोरे से मैंने नाप के डाला था, तो उसी कटोरे से दो कटोरे पानी हम डाल देंगे और इसको उबालने के लिए रखेंगे हाई फ्लेम पर। तो जैसे ही इसमें उबाल शुरू हो जाए तब हम गैस के फ्लेम को लो कर देंगे और पहले इलायची डाल देंगे। तो यहाँ पर मैं साबित चार इलायची डाल रही हूँ, आप चाहे तो पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो हम गैस के फ्लेम को लो करने के बाद 10 मिनट को इसको पका लेंगे, यानी एक तार का शीरा हमें चाहिए। तो आप 10 मिनट के बाद देख सकते हैं चाशनी हमारी बनकर तैयार हो चुकी है। तो अब हम चलते हैं kala jamun के प्रोसीजर की तरफ। तो इससे पहले हम ड्राई फ्रूट्स को कट कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने 12 बादाम, 12 पिस्ता और 12 काजू लिए हैं। इसको इस तरह से हम बारीक कट कर लेंगे छोटे टुकड़ों में। तो चलिए हमारे ड्राई फ्रूट्स भी तैयार है। अब हम लेंगे मावा। तो यहाँ पर मैंने आधा किलो खोया लिया है, तो लम्स रहते हैं बीच में, इसलिए इसको हम कद्दूकस कर लेंगे पहले। तो एक ग्रेटर की मदद से मैं सारा खोया कद्दूकस कर रही हूँ। तो चलिए हो गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे बाकी की चीज़ें। तो यहाँ पर मैंने एक चुटकी बेकिंग सोडा लिया है और एक चौथाई टीस्पून बेकिंग पाउडर। ये दोनों अलग चीज़ है और दोनों डालना ज़रूरी है, इससे ही आपके kala jamun बिल्कुल नरम और मुलायम बनेंगे। अब हम डालेंगे इसमें मैदा। तो यहाँ पर मैं, क्योंकि ये हलवाई का खोया है ये, इसमें ऑलरेडी ये लोग थोड़ा सा मैदा ऐड करते हैं। अगर आपका प्योर बिल्कुल घर का बना हुआ है तो आप पाँच टेबलस्पून डालिए, अगर बाहर का है तो पहले चार टेबलस्पून डालिएगा। तो यहाँ पर मैंने चार टेबलस्पून मैदा डाला है। अब इन सारे चीज़ों को हम अच्छे से इस तरह से हाथ से मलते हुए मिक्स कर लेंगे या गूंद लेंगे। तो मावा इस तरह से बिल्कुल चिकना होने तक गूंदेंगे। तो ये तैयार हो गया है। अब हम थोड़ा सा बॉल बना लेंगे और चेक कर लेंगे ये बराबर बने है नहीं। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा तेल और घी ऐड करके गरम कर लिया है कढ़ाई में। आप चाहे तो देसी घी पूरा डालकर भी फ्राई कर सकते हैं या फिर तेल में भी फ्राई कर सकते हैं। तो ये मीडियम हीट होना चाहिए, बिल्कुल तेज़ गर्म भी नहीं होना चाहिए। तो छोटा सा टुकड़ा डाल के चेक कर रही हूँ पहले गर्म हुआ है नहीं। तो ये गर्म हो चुका है। तो ये छोटा जो बॉल मैंने बनाया है वो पहले डाल रही हूँ। तो इसको फटना नहीं चाहिए और बिल्कुल जिस तरह से हम गोल डाला है उसी तरह से रहना चाहिए और थोड़ा सा फूलना चाहिए। तो आप देख सकते हैं, देखिए थोड़ा सा ये फूल गया है। तो ये बिल्कुल परफेक्ट बना है। तो अब बाकी के हम kala jamun बना लेंगे। तो अगर ये बॉल आपका थोड़ा सा फट गया है, मतलब मैदा थोड़ा सा कम है, तो आधा टीस्पून आप मैदा ऐड करिए और अच्छे से फिर से गूंद लीजिए, तो बराबर हो जाएगा। तो अब हम इसको ड्राई फ्रूट्स में थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर मावा लेंगे पहले।
तो ये पचास ग्राम मावा होगा तो ये मैंने निकाल लिया है। अब हम इसमें ड्राई फ्रूट्स ऐड करेंगे जो काट के हमने रख दिया था। अब थोड़ा सा कलर के लिए यहाँ पर मैंने केसर को थोड़ा सा दूध में भिगा के रखा था, वो डाल देंगे। आप चाहे तो ऑरेंज कलर या फिर ग्रीन कलर, जो भी आपको कलर पसंद हो कलर भी ऐड कर सकते हैं। तो ड्राई फ्रूट्स और मावा को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो ये मिक्स हो चुका है। अब हम बनाएंगे kala jamun. तो जो प्लेन मावा है वो थोड़ा सा लेंगे, तो जितना आपको साइज़ चाहिए उसके हिसाब से लीजिए। फुलकर ये डबल होते हैं तो इसके हिसाब से आप देखकर बनाइएगा। तो पहले इसको बिल्कुल चिकना कर लेंगे और इस तरह से फ्लैट कर लेंगे और छोटा सा बॉल थोड़ा बनाकर ड्राई फ्रूट्स वाला बीच में रखेंगे और हर तरफ से कर, कवर कर लेंगे इस तरह से। उसके बाद अच्छे से चिकना हम दबाते हुए थोड़ा सा हल्का प्रेस करते हुए इसको गोल शेप में बना लेंगे और उसके बाद इस तरह से लंबे करेंगे। तो आप जो शेप में बनाना चाहे तो उस तरह से बना सकते हैं। आप चाहे तो राउंड बॉल्स बना सकते हैं या इस तरह से ओवल भी बना सकते हैं। तो इसी तरह से हम बाकी के kala jamun भी बना लेंगे। तो दोनों हाथों से इस तरह से प्रेस करते हुए बिल्कुल इसको चिकना बनाएंगे, कोई क्रैक नहीं रहना चाहिए इसमें। तो थोड़े से मैंने बना लिए हैं। अब हम इसको फ्राई कर लेंगे। तो तेल मीडियम हीट रहना चाहिए, बिल्कुल तेज़ गर्म नहीं रहना चाहिए, वरना ऊपर पक जाएंगे लेकिन अंदर कच्चे रहेंगे। तो लो मीडियम पहले हम रखेंगे फ्लेम को यहाँ पर, और थोड़ा सा एक तरफ कलर चेंज होने के बाद इस तरह से हम इसको पलटा लेंगे कढ़ाई को हिलाते हुए। और जब दोनों तरफ से हल्का कलर चेंज हो जाए तब हम चम्मच से हिलाते हुए थोड़ा सा हाई फ्लेम कर सकते हैं, यानी मीडियम हाई फ्लेम पर इसको पका लेंगे। इस तरह से कलर चेंज होने के बाद ही हम फ्लेम को थोड़ा सा हाई करेंगे। तो चलाते हुए हर तरफ से इस तरह से डार्क ब्राउन होने तक इसको फ्राई कर लेंगे। उसके बाद इसको निकाल कर हम शीरे में डाल देंगे। तो बाकी के मावा से भी हम इसी तरह से kala jamun बना लेंगे और फ्राई कर लेंगे और शीरे में डालते जाएंगे। तो यहाँ पर आधा किलो मावा में 28 kala jamun बने हैं। तो आप साइज़ के हिसाब से कम या ज़्यादा बन सकते हैं आपके। तो यहाँ पर तो मैंने 28 kala jamun बनाए हैं। अब हम शीरे में डालकर दो से तीन घंटे छोड़ देंगे ताकि अंदर तक इसका शीरा kala jamun में पहुँचे। लेकिन मुझसे तो बर्दाश्त नहीं हुआ, मैं यहाँ पर थोड़ा सा ट्राई कर रही हूँ। तो आपको मैं कट करके बताती हूँ। देखिए कितने नरम बने हैं, बिल्कुल सॉफ्ट और जूसी बने हैं। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि आपके कैसे बने। तो उम्मीद करती हूँ वीडियो पसंद आया होगा। तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाएं ताकि नोटिफिकेशन हमारे मिलते रहे। Thanks for watching Ruksar's kitchen.